तो कल के मैच की तैयारी कर लीजिए, सेमीफाइनल का मैच है, लेकिन आपको एक्सक्लूसिवली SPORTS TALK बता रहा है कि भारतीय टीम की क्या PLAYING XI होने वाली है। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था कैप्टन रोहित शर्मा ने और क्लियर कट जो बातें कही हैं वो मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो जाकर के जरूर वॉच आउट कर लीजिएगा। लेकिन मैं ज्यादा समय आपका नहीं लूंगा because your time is very important, मेरा भी समय बहुत इंपॉर्टेंट है। और मैं आपको फटाफट बता देता हूं कि कल भारतीय टीम की क्या PLAYING XI होने जा रही है, किस, अ, मतलब कि 11 प्लेयर के साथ में टीम इंडिया कल सबसे बड़े मैच में सेमीफाइनल कॉन्टेस्ट में खेलने जा रही है वानखेड़े के मैदान पर। तो ये 11 प्लेयर आपके इस तरीके से होंगे। रोहित शर्मा, शुभमन गिल आपके लिए ओपन करेंगे। नंबर 3 पर विराट कोहली होंगे, नंबर 4 पर आपके लिए श्रेयस अय्यर खेलेंगे, नंबर 5 पर केएल राहुल खेलेंगे, नंबर 6 पर सूर्य कुमार यादव खेलेंगे, 7 नंबर पर आपके लिए खेलते हुए नजर आएंगे रविंद्र जडेजा, 8 नंबर पर खेलेंगे आपके लिए, अ, शमी, 9 नंबर पर खेलेंगे आपके लिए, अ, ज-, जसप्रीत बुमराह, 10 नंबर पर खेलेंगे कुलदीप यादव और 11 नंबर पर खेलेंगे सिराज। यानी कि PLAYING XI में भारतीय टीम कोई बदलाव नहीं करने जा रही है। जिस PLAYING XI के साथ में अब तक हम लगातार मैचेस खेलते हुए आए हैं वही PLAYING XI आपके लिए सेमीफाइनल कॉन्टेस्ट में होगा। अब कल सुबह आकर के कुछ ऐसी इंजरी हो जाए तो वो अलग चीज है, लेकिन आज के डेट के हिसाब से मैं आपको दावे के साथ कह रहा हूं कि सेम PLAYING XI के साथ जो टीम इंडिया है वो आपके सेमीफाइनल में उतरने जा रही है। यानी कि वही 3 आपके जेन्युइन तेज गेंदबाज होंगे। और काफी हद तक कैप्टन ने हिंट भी दे दिया, उन्होंने कहा कि भाई हमारे पास में जो 5 गेंदबाज हैं हम उन्हीं के साथ में जाना चाहेंगे, छठे गेंदबाज का हम इस्तेमाल ना करें, उन्होंने ये बात कही है। यानी कि आपकी गेंदबाजी लाइनअप तो सेम हो गई, Jasprit Bumrah, Siraj and Shami, then Kuldeep Yadav हो गए एंड साथ में आपके लिए होते हुए नजर आएंगे रविंद्र जडेजा। बैटिंग ऑर्डर में कोई बदलाव नहीं होगा, शुभमन गिल एज वेल एज आपके, अ, रोहित शर्मा ओपन करेंगे। 3 नंबर पर विराट कोहली, 4 नंबर पर, अ, श्रेयस अय्यर, यानी कि शुभमन गिल, रोहित शर्मा, विराट कोहली, श्रेयस अय्यर, केएल राहुल, सूर्य कुमार यादव, रविंद्र जडेजा, जसप्रीत बुमराह, कुलदीप यादव, सिराज, शमी एज वेल एज आपके लिए जो है वो 11 ये प्लेयर जो है वो खेलते हुए नजर आएंगे। यानी कि यही PLAYING XI आपके लिए कल के मैच में उतरेगी सेमीफाइनल में अगेंस्ट न्यूजीलैंड। और उम्मीद करते हैं कि हमारी टीम जिस तरीके से क्रिकेट खेल रही है, 9 मैचेस में से 9 जीती है, उम्मीद करते हैं कि 10वें मैच में भी जीत दर्ज करे और ये कर सकती है, हमें अपनी टीम पर पूरा भरोसा है। तो आप भी इस टीम के बारे में ऑल the best जरूर कहिएगा, आपको कैसी लगी टीम इंडिया की PLAYING XI आप भी जरूर बताइएगा, क्योंकि यही PLAYING XI पिछले हम you know 5वें मैच से लगातार खेल रहे हैं। जब से हार्दिक पांड्या इंजर्ड हुए तब से इसी PLAYING XI के साथ में हमने हर मैच में, अ, अपनी, अ, टीम को मौका दिया है। एंड, अ, धर्मशाला से जो कारवां शुरू हुआ था, मुझे लगता है कि सेम PLAYING XI के साथ में हम अहमदाबाद में वर्ल्ड चैंपियन बनेंगे, वहां तक सेम PLAYING XI हम खिलाएंगे। तो लगातार बने रहिए SPORTS TALK के साथ में। ये आपकी PLAYING XI मैंने बता दी है। वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा ज्यादा से ज्यादा दोस्तों के साथ में, और अगर आपने चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया गाइस तो जरूर कर लीजिएगा। लगातार बने रहिए SPORTS TALK के साथ में और वर्ल्ड कप की सबसे बेहतरीन कवरेज आपको देखने को मिलेगी।